नमस्कार, पूजा किचन्स में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं दाल चावल का डोसा, वो भी बहुत ही इजी स्टाइल में। और मैं आपको आज बताऊँगी कि डोसा कैसे बनाएँ जिससे कि वो आपका तवे में ना चिपके। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। और अभी तक जिस जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही मेरे वीडियो के नीचे लाइक के बटन को क्लिक ज़रूर करें। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले मैंने एक बाउल लिया है। बाउल में मैंने दो कप चावल लिए हैं। चावल यहाँ मैंने कोई भी यूज़ कर लिया है। आप भी अगर डोसा वाले चावल यूज़ करना चाहते हैं तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। और आधा कप से थोड़ा सा कम मैंने चना दाल ली है। चना दाल से क्या होता है, जो डोसा है वो चिपकता नहीं है। आधा कप मैंने उड़द की दाल ली है और एक छोटी चम्मच मैंने मेथी दाना लिया है। अब इन सबको मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इन सबको अलग-अलग भी भिगो सकते हैं, बट मैं सबको एक साथ भिगाती हूँ। अब इसको हम अच्छे से दो से तीन बार पानी में धो लेंगे। अब मैंने अच्छे से दाल चावल जो है अच्छे से धो लिए हैं। अब इसे मैं तीन से चार घंटे के लिए भिगा देती हूँ। अब ये अच्छे से भीग चुके हैं। अब इसको मैं एक पेस्ट बना लेती हूँ ग्राइंडर में। आपको पीसते वक्त एक बात ये ध्यान देनी है, जब भी आप इसे पीसें तो इसे जो है गर्म ना होने दें, इससे फर्मेंटेशन में प्रॉब्लम हो सकती है। ये देखिए, ऐसे सारा पीस लीजिए। ये देखिए, ये मैंने पीस लिया है। अब इसे मैं हाथ से अच्छे से घुमाऊंगी जिससे कि हाथ की गर्मी से इसमें फर्मेंट हो जाए। अब इसे मैंने ढक के रख दिया है 10 से 12 घंटे के लिए। ये देखिए, मेरा डोसा का बैटर रेडी हो गया है। बैटर जो है मेरा अच्छे से रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। इसे मैंने 10 से 12 घंटे तक रखा था। ये देखिए, अब चलिए डोसे के लिए अंदर की फिलिंग बना लेते हैं। सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई में ऑयल लिया है, कम से कम एक टेबलस्पून मैंने ऑयल लिया है। इसमें मैंने सरसों के दाने डाल दिए हैं। इसे हम अच्छे से चटका लेंगे। उसके बाद मैंने दो से तीन खड़ी लाल मिर्च ली है, इसे भी हम डाल देंगे। इसे भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर मैंने 12 से 15 कड़ी पत्ता के पत्ते लिए हैं, इसे भी अच्छे से हम गरम कर लेंगे। और मैंने एक बड़ा प्याज लंबे लंबे स्लाइसेस में काटा है और इसे भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हमें इसे बिल्कुल ब्राउन नहीं होने देना है, बस इसका कच्चापन ख़त्म करना है। यहाँ मैंने तीन से चार बॉयल आलू लिए हैं, इसे भी हम इसमें डाल देंगे और इसे भी अच्छे से फ्राई करेंगे। अब इसमें हम मसाले डाल देंगे। हल्दी पाउडर डाला है मैंने छोटी चम्मच, आधी छोटी चम्मच। लाल मिर्च मैंने यहाँ यूज़ करी है आधी छोटी चम्मच। ये आधी छोटी चम्मच मैंने गरम मसाला यूज़ किया है। आधी छोटी चम्मच मैंने इसमें नमक डाला है और इन सबको हम अच्छे से मैश कर लेंगे। ये देखिए, इसे ऐसे अच्छे से मैश कर लेंगे हम। डोसे के अंदर की फिलिंग हमारी बन गई है। अब इसे एक हम बाउल में निकाल लेते हैं और थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। अब हम डोसा बनाते हैं। डोसा बनाने से पहले अभी मैंने इसमें थोड़ा सा नमक डाला है और अब हम पैन हमारा गर्म हो चुका है जिसमें हम डोसा बनाएँगे। उसको चेक करने के लिए पहले मैंने पानी डाला था, उसके बाद उसे साफ़ कर लिया। अब इसमें हम डोसे के बैटर को फैलाएँगे। ये देखिए, इसे हम अच्छे से गरम करेंगे और इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे। और जो हमने फिलिंग बनाई है वो इसके अंदर हम भर देंगे। डोसा हमारा नीचे से अच्छे से फ्राई हो चुका है। ये देखिए ऐसे बिल्कुल इसको ऐसे, ये देखिए डोसा बन गया है हमारा। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। ऐसे ही हम दूसरा डोसा बनाएँगे। उसके लिए वैसे ही पहले हम पानी डाल के हम अच्छे से उसको गर्म करके उसमें उसको साफ़ करके उसके बाद डोसे के बैटर को डालेंगे। जैसे अभी मैंने डाला है, मैंने आपको दिखाया नहीं है, बट आप ऐसे करना। इसे अच्छे से, इसकी जो फ्लेम है वो हाई रखना आप। ये देखिए नीचे से डोसा मेरा ब्राउन हो गया, आपको दिख रहा होगा। ऑयल डाला है मैंने। अब फिर से इसमें ऐसी फिलिंग भरेंगे। ये देखिए ये देखिए, इसे भी ऐसे ही आप निकाल लेंगे। मेरा देखिए डोसा बन के रेडी हो गया है। ये देखिए, इसकी मैं प्लेटिंग करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, इसे आप नारियल की चटनी, सांभर किसी के साथ भी आप खा सकते हैं। ये सबके साथ बहुत अच्छा लगता है डोसा और ये सबको घर में बहुत पसंद आता है। आप बैटर को स्टोर करके फ्रिज में भी रख सकते हैं। जब आपका मन करे आप तभी डोसा घर में बना सकते हैं। बैटर एक हफ्ते तक चल जाता है। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही मेरे चैनल को लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताएँ आपको वीडियो कैसी लगी। Thank you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.